तो दोस्तों यह अमेजिंग टेप्स और हैक्स से पहले मैं आपको बात बताना चाहता हूं जो मेरा ओडियंस जो है वो बार-बार हमसे सवाल करता है कि सर फेसबुक पर रीचिंग आती है बहुत जाद दिक्कत है दोस्तों यह बात सच है कि सिर्फ शोशल मीडिया फेसबुक की बात नहीं है जाद अधर प्लैटफॉंस के उपर अगर आप देखोगे तो वहां पर रीच थोड़ा कम होता जा रहा है इतना असान नहीं है लोगों को लोगों तक पहुंचना और उनको एंगेज करना क्यों क्योंकि हम सब जानते हैं कि आज की देट में शोशल मीडिया के उपर और स्पेशली जो प्लैटफॉंस बहुत जादा पॉपुलर हैं उस पे हर मिनट हर सेकंड हजारों लाखों की तदाद में लोग अपना कॉंटेंट शेयर कर रहे हैं क्योंकि हर सेकंड इतना कॉंटेंट आ रहा है तो उसको कंजूम करना लोगों के थ्रू बहुत म देखते हैं तो इसलिए ही यह अमेजिंग हैक्स आप समझो तो पहला जो है जो सबसे इंपोर्टेंट है वह है कि आपको अपने कॉंटेंट को ऑप्टेमाइज करना है और उसकी फॉर्मेंटिंग पर उसके एक्शन पर ध्यान रखना है अब इसमें आप क्या क्या कर सकते ह करते हो सबसे पहले दोस्तों कि आप एवौइट करो जो आप कैक्शन पोस्त्यों यूज करते हो आप अननेसेस्री के हैस्टेक्स मत यूज़ करो साथ के साथ के साथ जो आपका कॉंटेंट है जो क्या अंदर उसको यूदिक रखो कुछ एंगेजिंग रखो की सामने वाला उसको देखके क्लिक करें अब इसके अंदर कई लोग क्या करते हैं कि अपना उरिजनल गांट वीडियो के फॉर्म में या इन्फोग्राइफिक्स के फॉर्म में डालने की बज़ाए वह एक्सिटरनल लिंक्स शेयर कर देते हैं जोस्तिरे का लिंक शेयर कर देते हैं अपने किसी ब्लॉग का लिंक शेयर कर देते हैं एक्सटर्नल लिंक शेयर कर रहे हैं कि महनत ना करने पड़े तो दोस्तों महनत करने पड़ेगी अगर आपको कुछ अचीव करना है तो इसलिए आप अपने यूनिक क्रियेटिव वीडियो या इन्फोग्रैफिक्स को शेयर करो और साथ के साथ अपने जो आपका कॉंटेंट है पोस्ट कर रहे हो उसमें एक सीटीए जरूर दो कि वह आपके किसी वेबशेट पर जाए किसी यूसफुल चीज के ओपर वह जाए ताकि उनको भी बेनिफिट हो या आप जहां चाहते हो कि ओडियोंस इंट्रेक्ट करें और वह आपके बस एजल आए आपके संग इंगेज हो तो सीटीए भी देना जरूरी है सेगेंड टिप यूज स्केडियूलिंग फीचर मतलब दोस्तों अगर आपको कंसिस्टेंसी मेंटेंड करनी है क्योंकि जरू मतलु आपको ंपलोड करते है किसी भी सेभी आपका कॉंटेंट मिस ना हो इसलिए कंसिस्टेंसी मेंटेंड करने के लिए स्कूंग कूद्टेर को वाम है त्क कкой अधियू करने में क्यूंत ग्यूंकि प्लेश रखा कमारे हैं कर दोस्तों अधियू कहां मार्केटिंग और म क्योंकि आप इसनी मेहनत करके content बना रहे हो और वह content अगर आप किसी भी टाइम नहीं अगर सही टाइम पर डालोगे तो जादा रीच और जादा engagement मिलना for sure है तो इस वात का ध्यान रखिएगा फॉर्ट पर दोस्तों आपको अलग-अलग formats यूज करने है content के अब इसका मतलब है कि जैसे कि जब आप पोस्ट करते हैं तो फेस्बुक में कई options होते हैं आप images फोटो इन्फोग्राफिक्स वीडियो ठीक है आप लाइव आ सकते हो और कहीं सारे options होते हैं तो और इसके अंदर stories वगारा भी होती है तो आपको सारे formats बहुत ज्यादा popular है वो है एक तो वीडियो आप डाल सकते हो और दूसरा है आप फेस्बुक पर लाइव आ सकते हो तो यह दोनों सबसे ज्यादा engagement लेकर आते हैं सबसे ज्यादा reach मिलती है अगर engagement आएगी तो reach भी बढ़ती जाएगी और आप infographics का भी इस्तेमाल कर सकते हो फिफ्ट टिप है आप यूज कर सकते हो facebook groups को और third party engagement sources को जैसे कि आपके employees या आपके partners या जो आपका circle होता है दोस्तों होता कहें कि जब आप अलग-अलग groups के अंदर हो तो वहां पर बहुत बढ़ी community है अगर आपने इंटरेक्ट करते हो अपने link share करते हो तो वहां से भी आ सब्सक्राइब करते हो तो नियूरीच मिलती है वहां से इंगेजमेंट मिलती है साथ के साथ जो आपका circle है बिजने सरकल है फैमिली सरकल है फ्रेंट सरकल है आपके employees है उन सब लोगों का अपना खुद का भी एक network है तो आप उनकी भी help support ले सकते हो ताकि आपको उनके थू भी ज्यादा new audience और उनके थूंगेजमेंट मिले सिक्स्ट टिप है और जो बेहाद important है दोस्तों आज की डेट में अगर आपको किशी को अपनी तरफ attract करना है तो आपको उसको कुछ offer करना बढ़ता है तो इसलिए सब श्यादा popular है और आजकल companies और बड़ी companies हो इसको अज़ करती है और दोस्तों जो 7 है हमारा वो है कि आप करें कि आपका page verified हो जाए उस पे ब्लू टिक आजाए तो लोगों का ट्रस्ट जादा बनेगा हम सब को पताए कि जो pages verified होते हैं इसमें ब्लू टिक होता है उस पे जोड़ना चाहते हैं उस पे जादा रीच आती है फेस्बु आप अपने followers से request कर सकते हैं कि वह आपके लिए notification turn on कर दें इससे होता कि है जब भी आप कोई content पोस्ट करते हो तो उनके पास notification जाता है नोटिफिकेशन से जब उनको पता लगता है कि आपने कोई content डाला है तो आपकी जो fan following है जो आपके followers है वो इस content को देखते हैं और जितना ज्यादा content देखा जाएगा या उस पर engagement आएगी तो automatically जो रीच है वो बढ़ती जाएगी और further engagement आती जाएगी तो यह भी एक बहुत अच्छा तरीका है अपने followers की help लेके आप अपने engagement और रीच बढ़ा सके नाइन्थ टिप है दोस्तों कि आप चीजों को fully automate ना करें बहुत सारे बहुत सारे automation टूल्स आ गए तो लोग क्या करते हैं कि हर चीज completely fully automate कर देते हैं जो की 100% सही नहीं है कुछ चीजों को आप automate कर सबते हो तक आप समय बचा सको आप के काम efficiency या productivity बढ़े बड़े बड़ authentic human touch चाहिए तो वह अगर missing है तो फिर आपका पेज भी रोबोट की तरह बनके रह जाएगा इसले दोस्तों उसमें जान हमीशा रखिए और 10 टिप है last है but not the least बहुत important है सबसे लोग यहीं गलती करते हैं वह पेड़ फॉलोवर्स खरीदना पेड़ एंगेजमेंट करने हैं अलग-अलग आइडियास पर मैनत करने हैं ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं आज कल लोग क्या पसंद कर रहे हैं आपको चीज की डिमांड कर रहा है यह सब आपको करना है बजाए पैसे देगे फॉलोवर्स खरीदना क्योंकि ना तो उससे रीच बढ़ेगी और ना ही थैंक यू